तो आप सभी का dikshant ias के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर मैं शंकर झा एनसीईआरटी के इस विशेष सत्र में आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज हम लोग इंडस्ट्री के बारे में अध्ययन करने जा रहे हैं, उद्योग के बारे में। और उद्योग के बारे में जो अध्ययन करेंगे तो इस टॉपिक से कोरिलेट होने के लिए कल हम लोगों ने जिन चीज़ों के बारे में, जिस टॉपिक के बारे में चर्चा किया था उसको थोड़ा सा जान लेते हैं, संक्षिप्त में चर्चा कर लेते हैं और फिर आज के टॉपिक पर हम लोग आ जाएंगे। तो कल हम लोगों ने एग्रीकल्चर के बारे में अध्ययन किया था और एग्रीकल्चर में हम लोगों ने सबसे देखा था कि अर्थव्यवस्था के किस सेक्टर के अंतर्गत एग्रीकल्चर आता है। दूसरा, हम लोगों ने एग्रीकल्चर का जो है सो क्लासिफिकेशन किया था, कितने प्रकार के कृषि होते हैं। उसके बाद हम लोगों ने फिर डिफरेंट टाइप्स ऑफ एग्रीकल्चर, उसकी विशेषता, वह किन क्षेत्रों में होता है, उसके बारे में हम लोगों ने अध्ययन किया था। फिर कृषि रचना अग्निहोत्री, हमारी क्लास ये जो एनसीईआरटी का सेशन चल रहा है सभी फ्री क्लासेज हैं, आ, ये आ, बंद नहीं होगा, कंटिन्यू ये फ्री क्लासेज आप लोगों के लिए चलती रहेगी। फिर कृषि के विकास को प्रभावित करने वाले जो कारक होते हैं उसके बारे में हम लोगों ने अध्ययन किया था। और कुछ जो मिसलेनियस टाइप का होता है जिसको आप विविध कहते हैं उसके बारे में हम लोगों ने कल अध्ययन किया था। फिर एक डिफरेंट जो क्रॉप है, किस क्रॉप के लिए किस प्रकार के ज्योग्राफिकल कंडीशन की आवश्यकता होती है उसके बारे में हम लोगों ने पढ़ा था कि चावल है, गेहूं है, मोटे अनाज है, कपास है, पटसन है, कहवा है, चाय है, इस तरह के कृषि के लिए किस तरह के जलवायु दशा की आवश्यकता होती है इस पर हम लोगों ने चर्चा किया था। और ये फसल किन देशों में उत्पादित किए जाते हैं इसके ऊपर भी हम लोगों ने कल डिस्कशन किया था। तो आज हम लोग इंडस्ट्री के ऊपर चर्चा करेंगे, क्लियर है? तो आइए आज के कक्षा कार्यक्रम में जो इंडस्ट्री के बारे में हम लोग जानेंगे, इसमें हम लोग किस किस टॉपिक पर डिस्कशन करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे उद्योग क्या है, इंडस्ट्री हम किसे कहेंगे, उद्योग का वर्गीकरण, फिर उद्योग की अवस्थिति को प्रभावित करने वाले कारक। अवस्थिति का अर्थ होता है कि किसी भी उद्योग का जो लोकेशन होता है, अर्थात कहीं पर कोई इंडस्ट्री स्थापित होता है, उसके क्या कारण है, क्या इसकी सुविधाएं वहां पर उपलब्ध होती है जिसके कारण कोई इंडस्ट्री कहीं पर लोकेट होता है, इसके बारे में। फिर है औद्योगिक प्रदेश और उसकी विशेषता क्या होती है। कुछ प्रमुख उद्योग हैं। प्रमुख उद्योग में हम लोग लौह इस्पात उद्योग भारत में भी और कुछ विश्व स्तर पर, सूती वस्त्र उद्योग भारत में भी कुछ विश्व स्तर के, और सूचना प्रौद्योगिकी उद्योग के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। तो संभव है कि ये क्लास आज यदि पूरी टॉपिक ये कवर नहीं होगी तो कल हम लोग इस टॉपिक पर जो शेष पार्ट रह जाएगा उसके बारे में डिस्कशन करेंगे।
आपके प्रश्न पूछने का तरीका क्या होगा आपको पता ही है कि अभी हम लोग कंटिन्यू 10-15 मिनट क्लास सेगमेंट पर चर्चा करेंगे और जब हम आपके पास आएंगे कि अब आप पूछिए, आपको जो बताया गया टॉपिक है इसमें से कोई दिक्कत है तो आप इसे तब आप अपना कमेंट लिखिएगा, फिर हम आपके प्रश्नों का उत्तर देंगे। सभी सब्जेक्ट की क्लास नहीं हो रही है, हिस्ट्री एनसीईआरटी की क्लास ऑलवेज हो चुकी है। dikshant ias के यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट में सभी वीडियो हैं, आप उसको फ्री देख सकते हैं। पॉलिटी एनसीईआरटी की क्लासेज हो चुकी है, फ्री है, वो भी प्लेलिस्ट में पड़ा हुआ है, आप उसको देख सकते हैं। अभी ज्योग्राफी की चल रही है, जब ज्योग्राफी सिक्स से लेकर ट्वेल्व तक के एनसीईआरटी हो जाएंगे कवर, तब फिर साइंस का, इकोनॉमिक्स का एनसीईआरटी शुरू होगा। तो जिन्होंने हिस्ट्री का नहीं देखा है प्लेलिस्ट में जाके छः से लेकर बारह तक के हिस्ट्री को देख लेंगे। पॉलिटी जिन्होंने नहीं देखा है वो पॉलिटी का भी देख लेंगे छः से बारह तक। और ज्योग्राफी अभी चल रही है, छः कक्षा की ज्योग्राफी कंप्लीट हो चुकी है, सेवेंथ क्लास का हो चुका है, अभी हम लोग एट क्लास में हैं, तो आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है। आइए हम लोग चलते हैं, सबसे पहले जानते हैं उद्योग क्या है, इंडस्ट्री क्या है। तो उद्योग जो होता है एक प्रकार का क्या होता है, ये आर्थिक इकाई होता है, इकोनॉमिक यूनिट हम लोग कहते हैं। उद्योग क्या है, एक प्रकार की आर्थिक इकाई है। ये जो एक प्रकार की आर्थिक इकाई है, यूनिट है, इसमें होता क्या है और किस तरीके से, तो बेसिकली उद्योग जो एक प्रकार का आर्थिक इकाई है, इसमें कच्चे माल को क्या किया जाता है, कच्चे माल को, कच्चे माल को या कच्चे माल को प्रसंस्कृत कर, प्रसंस्कृत यानी मैन्युफैक्चरिंग कहेंगे इसको, प्रसंस्कृत कर उच्च गुणवत्ता वाले, हाई क्वालिटी वाले, जिसको आप कहते हैं उच्च गुणवत्ता वाले उत्पाद में कन्वर्ट किया जाता है। उच्च गुणवत्ता वाले अधिक मूल्य, इससे इसका प्राइस भी बढ़ जाता है, तो अधिक मूल्य वाले उत्पाद में कन्वर्ट किया जाता है, मूल्य वाले प्रोडक्ट में, उत्पाद में कन्वर्ट किया जाता है, उत्पाद में क्या होता है, बदला जाता है। और ये जो उत्पाद में बदला जाता है ये बेसिकली किसके सहारे बदला जाता है, तो या तो इसके लिए प्रौद्योगिकी का सहारा लिया जाता है मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए प्रौद्योगिकी, और दूसरा किसके सहारे, श्रम के सहारे। तो उद्योग क्या है, एक प्रकार की आर्थिक इकाई है। और ये जो एक प्रकार की आर्थिक इकाई है, बेसिकली इसमें क्या होता है किसी भी उद्योग में, तो सबसे पहले हम इनपुट के तौर पर उसमें कच्चे माल का उपयोग करते हैं, और कच्चे माल का जब उसमें इनपुट किया जाता है तो उसको क्या करता है, मशीन के द्वारा प्रसंस्कृत करते हैं, यानी मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। और उस मैन्युफैक्चरिंग की प्रक्रिया में क्या होता है, उच्च गुणवत्ता वाले, हाई क्वालिटी वाले उत्पाद, और ऐसे उत्पाद तैयार करते हैं हम जिससे उसका मूल्य बढ़ता है। और फिर ये जो उत्पाद तैयार होते हैं इसको कन्वर्ट करने में किसका योगदान होता है? तो प्रौद्योगिकी और श्रम का योगदान होता है। तो उद्योग एक ऐसा आर्थिक इकाई है जिसमें कच्चे माल को उच्च गुणवत्ता वाले, अधिक मूल्य वाले उत्पाद में, मूल्यवान उत्पाद में प्रौद्योगिकी और श्रम के सहारे कन्वर्ट किया जाता है, वो क्या कहलाता है? उद्योग कहलाता है, इकोनॉमिकल यूनिट है। तो ये एक इसका टेक्निकल परिभाषा है उद्योग का, इसको आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। नेक्स्ट है उद्योग का वर्गीकरण। तो अभी जो हम आपको उद्योग का क्लासिफिकेशन बताने जा रहे हैं, ये आप ध्यान में रखिएगा कि एट क्लास के स्टैंडर्ड का है। जो भारत में उद्योग का वर्तमान में हम लोग क्लासिफिकेशन पढ़ते हैं वो कुछ और तरीके का है, लेकिन अभी एट क्लास के अंडर स्टैंडर्ड में हम लोग हैं तो उस क्लास का जो वर्गीकरण है वही बताएंगे आपको। तो आप ध्यान से देखिएगा। तो उद्योग का जो वर्गीकरण होता है ये प्राथमिक तौर पर तीन तरीके से हम लोग कहते हैं। एक होता है कच्चे माल की प्रकृति के आधार पर, यानी उद्योग के द्वारा जो रॉ एंड मटेरियल प्रयोग किए जाते हैं, एक वो हो जाएगा कच्चे माल की प्रकृति के आधार पर। दूसरा उद्योग का जो क्लासिफिकेशन होता है वो आकार के आधार पर, आकार के आधार पर, ये दूसरा क्लासिफिकेशन है आकार के आधार पर। और तीसरा जो उद्योग का क्लासिफिकेशन होता है वो किसके आधार पर होता है? तो ऑनरशिप के आधार पर, स्वामित्व के आधार पर होता है, स्वामित्व के आधार पर, ऑनरशिप के आधार पर। तो बड़े तौर पर हम इंडस्ट्री का जो क्लासिफिकेशन करते हैं ये तीन तरीके से करते हैं। कच्चे माल पर जब उद्योग का क्लासिफिकेशन करते हैं तो ये उद्योग चार प्रकार के होते हैं। ऐसा उद्योग जिसके लिए कच्चा माल कहाँ से आए? कृषि से, तो कृषि पर, कृषि पर आधारित उद्योग हो जाएगा। एक क्या हो जाएगा? कृषि पर आधारित, यानी कि ऐसा उद्योग जिसके लिए कच्चा माल कृषि से आता है, कृषि पर, कृषि पर आधारित, कृषि पर आधारित उद्योग हो जाएगा एक। दूसरा किस पर हो जाएगा? वन उत्पाद पर आधारित उद्योग, वन उत्पाद पर आधारित उद्योग हो जाएगा जिसके लिए वन उत्पाद पर आधारित। तीसरा हो जाएगा खनन पर आधारित, खनन पर आधारित, खनन पर आधारित। और चौथा हो जाएगा समुद्री उत्पाद, जो समुद्र से हमें उत्पाद की प्राप्ति होती है तो समुद्री उत्पाद पर आधारित उद्योग।
इसी तरीके से आकार के आधार पर अभी आप समझिए कि ये दो प्रकार के होते हैं। एक होता है लघु आकार का उद्योग कहेंगे, लघु आकार का, और दूसरा जो होता है उसको हम लोग कहते हैं बृहत स्केल का, बृहत आकार का। हालांकि मॉडर्न क्लासिफिकेशन जो है एक सेवा आधारित उद्योग का, एक खनन आधारित उद्योग का, तो उसमें सूक्ष्म उद्योग है, मध्यम स्तर के उद्योग है और लार्जर स्केल के इंडस्ट्री आते हैं। लेकिन यहाँ पर दो क्लासिफिकेशन है, एक है लघु आकार का और दूसरा है बृहत आकार का। और स्वामित्व के आधार पर भी इंडस्ट्री को चार वर्गों में रखा गया है। इसमें एक होता है जिसको आप कहेंगे सरकारी उद्योग, यानी कि पब्लिक सरकारी उद्योग कहेंगे आप। दूसरा होता है जिसको आप कहेंगे निजी क्षेत्र का, निजी क्षेत्र, निजी क्षेत्र का। तीसरा जो होता है जिसको आप कह सकते हो एक तरीके से जिसमें सरकारी और निजी दोनों का स्वामित्व होता है वो होता है। और तो एक हो जाएगा संयुक्त क्षेत्र, जिसको आप कहेंगे ज्वाइंट सेक्टर, संयुक्त क्षेत्र के उद्योग। और चौथे होते हैं जिसको आप क्या कहते हैं, सहकारी क्षेत्र के उद्योग कहते हैं, कोऑपरेटिव सेक्टर का इंडस्ट्री हो जाएगा। अब आपको इसे ध्यान से सुनना है, हर एक का हम एग्जाम्पल देंगे, उसकी परिभाषा बताएंगे, आप ध्यानपूर्वक सुनिएगा और अपना नोट्स डेवलप करते जाइएगा। तो प्राथमिक तौर पर उद्योग का क्लासिफिकेशन तीन प्रकार का होता है। एक होता है कच्चे माल की प्रकृति के आधार पर, दूसरा है उद्योगों के आकार के आधार पर। उद्योगों के आकार का अर्थ है कि पूंजी का स्तर जो होता है, यानी कि पूंजी जो आप निवेश करते हैं वो। दूसरा होता है कि जो श्रम की मात्रा है, यानी कि श्रम कितना इसमें है, और इन दोनों के आधार पर जो उत्पाद प्राप्त होता है, उत्पाद प्राप्त होता है वो, तो इसके आकार पर उद्योग है। और तीसरा है ऑनरशिप के आधार पर, एक है सरकारी उद्योग यानी कि जिसको आप पब्लिक इंडस्ट्री भी कहते हैं, दूसरा है निजी क्षेत्र, तीसरा संयुक्त क्षेत्र और चौथा सहकारी क्षेत्र। कच्चे माल की प्रकृति के आधार पर जो उद्योग हैं वो चार प्रकार के हैं। एक है कृषि आधारित उद्योग। कृषि आधारित उद्योग का अर्थ ये हुआ कि वह उद्योग जिसके लिए कच्चे माल की प्राप्ति कृषि से होती है वो कृषि आधारित उद्योग हो जाएगा। जैसे सूती वस्त्र उद्योग है या वस्त्र उद्योग है, तो वस्त्र उद्योग के अंतर्गत सूती वस्त्र आता है, रेशमी वस्त्र आता है, ऊनी वस्त्र आता है और जूट इंडस्ट्री आता है। इन सब के लिए कच्चे माल की प्राप्ति कहाँ से होती है? कृषि से होती है। ठीक इसी तरीके से शुगर, चीनी उद्योग है। चीनी उद्योग भी क्या है? कृषि आधारित उद्योग है, क्योंकि इसका कच्चा माल गन्ना है, गन्ना की हम खेती करते हैं, वहां से आता है। तो इस तरह के उद्योग जो होते हैं वो क्या कहलाते हैं? कृषि आधारित उद्योग। परिभाषा ये होगा कि वह उद्योग जिसके लिए कच्चे माल की प्राप्ति कृषि से होती है वह कृषि आधारित उद्योग है। जैसे चीनी उद्योग, वस्त्र उद्योग, और वस्त्र उद्योग के अंतर्गत जो हमने आपको बताया है वो हो जाएगा। दूसरा होता है वन उत्पाद पर आधारित उद्योग, अर्थात ऐसा उद्योग जिसके लिए कच्चे माल की प्राप्ति वन से प्राप्त होता है, वो वन उत्पाद पर आधारित उद्योग होगा। जैसे माचिस इंडस्ट्री है, जैसे शहद इंडस्ट्री होता है, जैसे आप कहेंगे पेपर, लुगदी कागज और पेपर इंडस्ट्री है, जैसे कि प्लाईवुड इंडस्ट्री है, लकड़ी उद्योग है, इन सब के लिए कच्चे माल की प्राप्ति कहाँ से होती है? वन से होती है। तो ऐसे उद्योग को हम लोग वन उत्पाद पर आधारित उद्योग कहते हैं। तीसरा है खनन आधारित उद्योग। तो खनन आधारित उद्योग कौन सा होगा? ऐसा उद्योग होगा जिसके लिए कच्चे माल की प्राप्ति कहाँ से होती है? खनन से होती है। खनन क्या होता है, हम लोगों ने पिछले क्लास में इसका अध्ययन किया है। यानी कि जैसे सीमेंट उद्योग है, लौह इस्पात उद्योग है, एल्यूमिनियम उद्योग है, इस तरीके के जो उद्योग होते हैं उसको हम लोग क्या कहते हैं? खनन आधारित उद्योग कहते हैं। क्योंकि एल्यूमिनियम की प्राप्ति बॉक्साइट अयस्क से होती है, हम बॉक्साइट का खनन करते हैं। लौह इस्पात की प्राप्ति लौह अयस्क से होती है और उसमें और कई सारा मटेरियल इनपुट करते हैं तो इस्पात की प्राप्ति होती है, वो भी खनन से प्राप्त होता है। सीमेंट उद्योग खनन पर आधारित है क्योंकि सीमेंट उद्योग में जो भी कच्चा माल यूज होता है, चूना पत्थर, बलुआ पत्थर, जिप्सम, कोयला, सभी माइनिंग से हमें प्राप्त होते हैं। और चौथा है समुद्री उत्पाद पर आधारित उद्योग, यानी ऐसा उद्योग जिसके लिए कच्चे माल की प्राप्ति महासागर सागरीय क्षेत्र से होती है, उसको हम लोग समुद्री उत्पाद पर आधारित उद्योग कहते हैं। जैसे मत्स्य प्रसंस्करण उद्योग हो जाता है कि सागर से हम फिशिंग करते हैं और फिर उस फिशिंग को मार्केट में भी सेल करते हैं और उस पर आधारित फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री भी, जिसको मत्स्य प्रसंस्कृत उद्योग कहेंगे, वो स्थापित करते हैं। इस तरीके के जो उत्पाद होते हैं जो हमें समुद्र से प्राप्त होता है, तो वो हम समुद्र आधारित उद्योग कहते हैं। तो ये कच्चे माल की प्रकृति के आधार पर चार प्रकार के उद्योग होते हैं। आकार के आधार पर दो प्रकार का उद्योग है, एक लघु आकार का है और एक बृहत स्तर के आकार का है। ये क्लासिफिकेशन है कि उद्योग में पूंजी नियोजन का मात्रा कितनी है, श्रम की मात्रा और इन दोनों के आधार पर उत्पाद की जो प्राप्ति होती है वो। अभी भारत में प्रेजेंट टाइम में आप देखेंगे कि सेवा क्षेत्र में जो पूंजी का निवेश होता है उसके आधार पर सूक्ष्म, मध्यम और जो ग्रेटर इंडस्ट्री है बृहत स्तर का, उसका एक अलग क्राइटेरिया है। खनन पर जो मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री है उसमें कौन सूक्ष्म, कौन मध्यम और कौन ग्रेटर इंडस्ट्री कहलाएगा, वो निवेश पर आधारित है। यहाँ पर हम केवल ये जान लेते हैं लघु आकार का जो उद्योग होता है बेसिकली इसको हम लोग कुटीर उद्योग की श्रेणी में भी रखेंगे, कुटीर उद्योग। और कुटीर उद्योग कैसे उद्योग होते हैं, तो ऐसे उद्योग होते हैं जिनमें मशीन का कम प्रयोग होता है, परिवार के सदस्य के लोगों के द्वारा ही इस तरीके के उत्पाद तैयार कर लिए जाते हैं, स्थानीय तौर पर उसका कच्चा माल मिलता है। तो जैसे जो कताई बुनाई उद्योग होता है, कुछ इस तरीके के जो इंडस्ट्री होते हैं उसको हम लोग क्या कहते हैं, कुटीर उद्योग या लघु स्तर के उद्योग में रखते हैं। और बृहत स्तर का उद्योग हो गया, जैसे कि आप एक तरीके से समझिए कि जो संचार उद्योग है, लौह इस्पात उद्योग है, इस तरीके के जो उद्योग जिसमें मूल रूप से टेक्नोलॉजी और फिर श्रम के द्वारा बड़े पैमाने पर उत्पादन होता है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, बृहत स्तर के उद्योग कहते हैं। स्वामित्व के आधार पर, ऑनरशिप के आधार पर उद्योग चार प्रकार के होते हैं। एक सरकारी उद्योग या जिसको आप पब्लिक सेक्टर कहते हैं। तो पब्लिक सेक्टर इंडस्ट्री कहने का अर्थ होता है कि ऐसा उद्योग जिसके प्रबंधन और संचालन पर पूर्ण स्वामित्व सरकार का है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, पब्लिक सेक्टर इंडस्ट्री कहते हैं। हमने दो शब्द का प्रयोग किया है, उसको ध्यान में रखेंगे। एक शब्द हमने प्रयोग किया है प्रबंधन, मैनेजमेंट, और दूसरा शब्द हमने प्रयोग किया है संचालन यानी रेगुलेटिंग। अर्थात ऐसा उद्योग जिसके प्रबंधन और संचालन की संपूर्ण जिम्मेदारी, संपूर्ण कार्यवाही सरकार के द्वारा की जा रही है, उसको पब्लिक सेक्टर इंडस्ट्री या सरकारी उद्योग आप कहते हैं। जैसे भारत में आप उदाहरण, जैसे सेल है, steel authority of India limited है, गेल है, GAIL authority of India limited है, ये बिल्कुल पूरी तरीके से क्या है, पब्लिक सेक्टर का इंडस्ट्री है। निजी क्षेत्र हो जाएगा तो निजी क्षेत्र का उद्योग हो गया कि जब उद्योग का प्रबंधन और संचालन व्यक्ति या व्यक्ति के समूह में हो तो उसे हम क्या कहते हैं, निजी क्षेत्र का उद्योग कहते हैं। जैसे आप रिलायंस के बारे में पढ़ते हैं, टाटा के बारे में पढ़ते हैं, तो रिलायंस और टाटा क्या है, व्यक्ति और व्यक्ति के समूह के द्वारा संचालित है। तो जब किसी उद्योग का प्रबंधन और संचालन व्यक्ति विशेष या व्यक्ति के समूह के द्वारा होता है तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, निजी सेक्टर का उद्योग कहते हैं, प्राइवेट सेक्टर का इंडस्ट्री कहते हैं। संयुक्त क्षेत्र क्लियर है। संयुक्त क्षेत्र का अर्थ है कि जब किसी उद्योग में प्रबंधन और संचालन निजी क्षेत्र और सरकारी क्षेत्र यानी पब्लिक दोनों के हाथों से हो तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, संयुक्त क्षेत्र इंडस्ट्री कहते हैं। फिर से एक बार, जब किसी उद्योग का प्रबंधन और संचालन सरकार के हाथ में भी हो और निजी क्षेत्र के द्वारा भी चलाया जा रहा है, यानी दोनों मिलकर चलाएं, तो उसे हम क्या कहते हैं, संयुक्त क्षेत्र इंडस्ट्री। और सहकारी क्षेत्र इंडस्ट्री होता है कि जब ऐसा उद्योग जिसमें कच्चे माल के उत्पादन, प्रसंस्करण और तैयार उत्पाद पर जो है एक तरीके से व्यक्ति, व्यक्तियों के समूह, कुछ संगठनों के द्वारा चलाया जा रहा हो, तो हम उसे सहकारी क्षेत्र का उद्योग कहते हैं। जैसे भारत में जो अमूल दूध होता है, जो गुजरात में आनंद डेयरी सहकारी संघ है, सुधा है, ये सब क्या है, एक प्रकार के सहकारी कोऑपरेटिव सेक्टर के अंतर्गत आते हैं। तो ये इंडस्ट्री का क्लासिफिकेशन है, बहुत ही वैज्ञानिक तरीके से आपको बता दिए हैं। आप इसको अच्छे से नोट्स बना लीजिएगा, प्रत्येक का एग्जाम्पल लिख लेना है, ताकि जब भी कभी एग्जाम इस तरीके के प्रश्न पूछे तो आप इसको गलत ना करें।
नेक्स्ट हो जाएगा औद्योगिक अवस्थिति को प्रभावित करने वाले कारक। औद्योगिक अवस्थिति को प्रभावित करने वाले कारक का अर्थ है कि कहीं पर जो कोई इंडस्ट्री लगाई जाती है, कहीं पर जो कोई इंडस्ट्री लगाई जाती है वो किन कारणों से लगाई जाती है। आप ये समझिए कि जैसे झारखंड के जमशेदपुर में टाटा का टिस्को है, जिसको हम लोग Tata iron and steel company कहते हैं, ये जमशेदपुर में ही क्यों लगाया गया, कहीं और जाकर क्यों नहीं लगाए गए? तो क्या वो सुविधाएं थी जिसके कारण वो इंडस्ट्री वहां पर लोकेट हुआ, वो हमें ध्यान से समझना है। तो कहीं पर जो उद्योग का स्थानीयकरण होता है ये कई कारकों पर निर्भर करता है। सबसे उसमें क्या है, एक है कच्चा माल। उद्योग स्थानीयकरण के लिए कच्चा माल, यानी कि जो कच्चा माल होता है वह भी उद्योग के लोकेशन को प्रभावित करता है। कैसे, अभी आपको बताते हैं। दूसरा है श्रम, लेबर। तीसरा है कैपिटल, पूंजी। चौथा है मार्केट, बाजार। पांचवा है वाटर, जल। छठा है कम्युनिकेशन के साधन यानी संचार, ट्रांसपोर्ट, लैंड, पावर और कई सारी चीजें होती है। अभी आप इतना समझिए कि ये किस तरीके से उद्योग के लोकेशन को प्रभावित करते हैं। रॉ एंड मटेरियल करता है कि कोई भी उद्योग जो चलेगी, चाहे वो लघु स्तर का हो, बड़े स्तर का हो और फिर किसी तरीके का हो, उसके लिए कच्चे माल जो है वो जरूरी हैं। तो कच्चे माल दो तरीके के होते हैं, एक होता है शुद्ध कच्चा माल और दूसरा होता है अशुद्ध कच्चा माल। शुद्ध कच्चा माल उस कच्चे माल को कहते हैं जिसका वजन मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस के दौरान कम नहीं होता है। अर्थात आपने पाँच टन कच्चा माल लगाया और पाँच टन उत्पाद भी तैयार हो गया, that is pure raw and material industry. इस प्रकार के उद्योग कहीं भी लगाए जा सकते हैं, कच्चे माल के क्षेत्र में भी और बाजार के नजदीक भी लगाए जा सकते हैं। और दूसरा है अशुद्ध कच्चा माल, इम्प्योर रॉ एंड मटेरियल। इसका अर्थ है कि ऐसा उद्योग का कच्चा माल जो मैन्युफैक्चरिंग के प्रोसेस में वजन लूज कर देता है तो उसको हम लोग अशुद्ध कच्चा माल कहते हैं। अर्थात आपने पांच टन कच्चा माल लगाया और तैयार माल एक टन प्राप्त हुआ, वो अशुद्ध कच्चा माल पर है। ऐसे उद्योग जहां पर कच्चे माल का उत्पादन होगा वहीं पर लगाए जाएंगे, नहीं तो फिर क्या होगा कि एक वेबर का औद्योगिक मॉडल हम लोग करते हैं, वेबर के औद्योगिक मॉडल के अनुसार ट्रांसपोर्ट लागत बढ़ जाएगी, उद्योग को हानि होने लगेगी। भारत में चीनी उद्योग इसका बेस्ट उदाहरण है। चीनी उद्योग वहीं पर स्थापित है जहां पर गन्ने का उत्पादन होता है, क्योंकि ये बाहर के क्षेत्रों में नहीं लगाया जा सकता। तो एक रॉ एंड मटेरियल, दूसरा लेबर। किसी भी उद्योग को चलाने के लिए श्रम की आवश्यकता होती है। श्रम स्किल्ड भी होता है, नॉन स्किल्ड भी होता है। अब वो उद्योग के नेचर पर निर्भर करता है कि वो किस प्रकार का उद्योग है और उसे किस प्रकार के श्रम की आवश्यकता है। तीसरा है कैपिटल, पूंजी सबसे प्राथमिक चीज है किसी उद्योग के लोकेशन के लिए, क्योंकि जब आप उद्योग लगाएंगे तो सबसे पहले आपको ज़मीन अधिग्रहित करना होगा, तो ज़मीन के अधिग्रहण करने के लिए, मशीनरी खरीदने के लिए, प्लांट लगाने के लिए, श्रमिकों को वेतन देने के लिए, सभी प्रकार के कार्य के लिए आपको कैपिटल चाहिए। तो बड़े मात्रा में पूंजी आवश्यक शर्त है औद्योगिक लोकेशन के लिए, उद्योग को लगाने के लिए। फिर है मार्केट, बाजार। बाजार का यहाँ पर अर्थ है कि औद्योगिक केंद्र से बहुत दूर नहीं बाजार होना चाहिए कुछ उद्योग के मामले में। अर्थात जो आप उत्पाद तैयार कर रहे हैं उसको मार्केट में सेल करने के लिए नज़दीक में बाजार हो तो फिर उद्योग लगाना आसान हो जाता है। वाटर है, कई सारे उद्योग ऐसे होते हैं जिनको जल की जरूरत होती है। अधिकांश उद्योग जैसे सीमेंट उद्योग है, बिना जल वाले क्षेत्र में ये लगते नहीं हैं। इसी तरीके से थर्मल पावर प्लांट है, तो कई सारे उद्योग ऐसे हैं, जूट इंडस्ट्री है जिसको जल की जरूरत है, क्योंकि पटसन की धुलाई के लिए जल की जरूरत होती है। तो जल जरूरी है पेयजल के रूप में भी, औद्योगिक क्षेत्र में बॉयलर के लिए भी और कई सारे कार्यों के लिए जल की जरूरत होती है। कम्युनिकेशंस के साधन, संचार आज सबसे बड़ी चीजें हैं, क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति एक जगह से दूसरे जगह ट्रेवल नहीं कर सकता। आज आप देखते हैं कि मैक्सिमम काम किस पर होते हैं, आज मैक्सिमम काम जो होते हैं कम्युनिकेशन के माध्यम से। आप एक फ़ोन उठाते हैं, सभी जगह फ़ोन करते हैं, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर लेते हैं और आपका काम हो जाता है। तो कम्युनिकेशंस के साधन होने चाहिए तो उद्योग, उद्योग लगाना आसान हो जाता है। ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी, ट्रांसपोर्ट का अर्थ है कि उत्पादन केंद्र से बाजार तक पहुंचाने के लिए उत्पाद को और कच्चे माल को उत्पादन केंद्र से जोड़ने के लिए ट्रांसपोर्ट की व्यवस्था होनी चाहिए। सड़क परिवहन होना चाहिए, रेल परिवहन होना चाहिए और वायु परिवहन भी होना चाहिए। यानी कि आप जहां से कच्चा माल लेंगे और औद्योगिक केंद्र पर ले जाएंगे, वहां से वहां कम्युनिकेशन फैसिलिटी, ट्रांसपोर्ट की फैसिलिटी और फिर जहां उद्योग है वहां से बाजार पहुंचाने के लिए भी ट्रांसपोर्ट होनी चाहिए। और वो जिस प्रकार का है, यदि हैवी इंडस्ट्री है तो रेल परिवहन बेहतर होगा, सड़क परिवहन चाहिए, वायु परिवहन चाहिए, यानी तमाम प्रकार के यदि ट्रांसपोर्ट की फैसिलिटी उपलब्ध है तो उद्योग लगाना आसान हो जाता है। फिर लैंड है, जैसे मैंने पहले ही कहा कोई भी उद्योग लगेगी तो बिना जमीन अधिग्रहण के हो नहीं सकती है। तो एक बड़े क्षेत्र में अब वो उद्योग के ऊपर निर्भर करता है कि उद्योग किस तरीके का है और कितने बड़ा उद्योग है, लेकिन जमीन एक प्राथमिक शर्त है उद्योग लगाने के। लेकिन लैंड भी किस तरीके का होना चाहिए, लैंड की केवल उपलब्धता ही नहीं जरूरी है, बल्कि समतल भूभाग होना चाहिए। पर्वतीय या पठारी क्षेत्र में उद्योग लगाना संभव नहीं होता है। तो ना केवल जमीन बल्कि समतल भूभाग होना चाहिए ताकि आसानी से वहां पर उद्योग लगाया जा सके। और फिर पावर यानी ऊर्जा, किसी भी उद्योग को चलाने के लिए ऊर्जा आवश्यक है। और वर्तमान समय में जिस तरीके से ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रहा है तो यदि ग्रीन एनर्जी उपलब्ध है तो और बेहतर है उद्योग के लिए। लेकिन ऊर्जा एक प्राथमिक जरूरत है इंडस्ट्री लगाने। इसके अलावा और कई सारी चीज़ें, जैसे बैंक और बीमा होना चाहिए, क्योंकि उद्योगपति भी लोन लेते हैं ना, भारत के कई सारे उद्योगपति आप देखते हैं लोन लेके भाग जाते हैं। तो बैंक और बीमा की सुविधा होनी चाहिए उद्योग लगाने के लिए, ताकि यदि उद्योगपति को ज़रूरत है लोन लेने की कुछ तरीके से तो वो हो जाए। फिर समूहन प्रभाव होता है, यदि वो है तो उद्योग को, उद्योग लगाना आसान होता है। औद्योगिक जड़त्व की स्थिति हो तो उद्योग लगाना बहुत ही आसान होता है। साथ ही साथ जो जनता की डिमांड होती है ये भी औद्योगिक लोकेशन को प्रभावित करता है। हमारे आपके जो डिमांड होता है, आजकल आप देखते होंगे हमारा आपका डिमांड क्या हो गया है कि हम अमेजन फ्लिपकार्ट पर जाते हैं और बुक करते हैं, सामान आपके घर तक पहुंच जाए। इसीलिए आप देखते हैं कि आजकल रिटेल मार्केट वाला जो होता है वो भर दिन बैठे रहता है, क्योंकि हमारी जो डिमांड हो गई है, हम ऑनलाइन सामान अधिक परचेज करते हैं। तो जनता की जो डिमांड है वो, फिर देखिए आप आइसक्रीम इंडस्ट्री, ये जनता के डिमांड पर निर्भर करता है। जनता की डिमांड होगी आइसक्रीम इंडस्ट्री बढ़ेगा, नहीं तो फिर वो इंडस्ट्री बंद हो जाता है। और फिर इस तरीके जो सरकार की पॉलिसी होती है वो भी इंडस्ट्रियल लोकेशन को प्रभावित करता है, इंडस्ट्री को प्रमोट करता है। जैसे भारत सरकार की कुछ नीतियां आप देखिए इस बीच में जो आई है, आप देखेंगे भारत सरकार के startup India, stand up India policy है, फिर जो in make in India companion है, एक तरीके से आत्मनिर्भर भारत प्लान है, ये सारी की सारी जो सरकार की पॉलिसी है ये उद्योग के लोकेशन को प्रभावित करते हैं। सरकार की जो निवेश की नीति होती है, किस क्षेत्र में कितना निवेश करना है, विदेशी निवेश आना है, ये सारी की सारी जो चीज़ें हैं उद्योग के लोकेशन को प्रभावित करता है। क्लियर है यहाँ तक सभी का? अभी तक जो हमने आपको बताया है उसमें यदि कोई समस्या है, आप नहीं समझ पाए हैं तो आप पूछ सकते हैं, नहीं तो हम आगे बढ़ेंगे। किसी को कुछ पूछना है तो पूछ सकते हैं। <clears throat> देखो गणपत सिंह जी, आपका जो प्रश्न है कि भारत के किस उद्योग में सार्वजनिक क्षेत्र में सबसे अधिक पूंजी निवेश हुआ है, ये अब यदि स्थिति आप देखेंगे तो वो डिफरेंट है। अब भारत में कुछ ही उद्योग, दो ही तीन तीन ही उद्योग हैं जो पूरी तरीके से सार्वजनिक क्षेत्र के लिए आरक्षित रखे गए हैं। एक रक्षा उद्योग है, उसमें भी अब देखते हैं कि आप आ चुका है, रेलवे है, ठीक है ना, ये याद रहे। सहकारी का अर्थ होता है कि जब उद्योग का जो प्रबंधन और संचालन व्यक्ति, श्रमिक और व्यक्ति के संगठनों के द्वारा किया जा रहा हो तो वो सहकारी क्षेत्र उद्योग कहलाता है। जैसे भारत में सुधा डेयरी है, आनंद कोऑपरेटिव फेडरेशन है, ये सहकारी क्षेत्र उद्योग के अंतर्गत आते हैं। निर्माण और विनिर्माण उद्योग में मूलतः टेक्निकली कोई खास अंतर नहीं है। विनिर्माण का अर्थ होता है मैन्युफैक्चरिंग करना, ठीक ना, प्रसंस्करण करना होता है।
मैन्युफैक्चरिंग का विनिर्माण का अर्थ है कि मैन्युफैक्चरिंग यानी कच्चा माल आपने लगाया, उससे नया उत्पाद प्राप्त किया, वो विनिर्माण है, नए उत्पाद आप तैयार कर लेते हैं, ठीक ना। संयुक्त और सहकारी क्षेत्र में अंतर यही है कि सहकारी क्षेत्र में श्रमिक की भी भागीदारी होती है, उद्योग के प्रबंधन और संचालन में श्रमिकों की भी भागीदारी, यानी कच्चे माल के उत्पादन तैयारी करने में उसमें श्रमिकों की भी भागीदारी होती है प्रबंधन और संचालन में। जबकि संयुक्त क्षेत्र जो ज्वाइंट सेक्टर होता है उसमें सरकार और निजी क्षेत्र की जो होती है वो भागीदारी होती है प्रबंधन और संचालन में। क्लियर है? अब है लौह इस्पात उद्योग। तो लौह इस्पात उद्योग के बारे में थोड़ा सा परिचय, फिर परिचय के बाद हो जाएगा लौह इस्पात उद्योग के जो है स्थानीयकरण की प्रवृत्ति, स्थानीयकरण की प्रवृत्ति, पैटर्न कहेंगे इसको। और तीसरा हो जाएगा भारत में लौह इस्पात उद्योग, भारत में लौह इस्पात उद्योग और विदेश में एक यूएस के लौह इस्पात उद्योग केंद्र के बारे में दिया हुआ है, यूएस का लौह इस्पात उद्योग केंद्र, यूएस का लौह इस्पात उद्योग केंद्र हो जाएगा ये। ये जो उद्योग के स्थानीयकरण की प्रवृत्ति है ये डायरेक्ट यूपीएससी के मेंस में आया हुआ प्रश्न है कि लौह इस्पात उद्योग के स्थानीयकरण की बदलती हुई प्रवृत्ति के ऊपर चर्चा कीजिए। ये प्रश्न यूपीएससी में पूछा हुआ है। तो ये डायरेक्ट एनसीईआरटी से इसका आंसर मिलता है और कहीं से इसका आपको आंसर मिलेगा नहीं। तो लौह इस्पात उद्योग के स्थानीयकरण की जो प्रवृत्ति है इसको तीन समय अवधि में बांटकर देखा जा सकता है। एक हो जाएगा 1800 ईस्वी से पहले, 1800 ईस्वी से क्या हो जाएगा पहले। फिर दूसरा जो स्थानीयकरण की प्रवृत्ति का इतिहास है वो हो जाएगा 1800 से 1950 तक, 1800 से 1950 तक। और तीसरी जो स्थानीयकरण की प्रवृत्ति हो जाएगी 1950 के बाद। यही यूपीएससी के मेंस में आया हुआ है कि विश्व में लौह इस्पात उद्योग के स्थानीयकरण के बदलती हुई प्रवृत्ति के बारे में आप बताइए। देखो जो लौह इस्पात उद्योग होता है इसको हम लोग कोर सेक्टर इंडस्ट्री के अंतर्गत रखते हैं, कोर उद्योग कहते हैं।
कोर उद्योग कहने का अर्थ होता है कि भारत में जैसे आठ इंडस्ट्री हैं जिनको कोर सेक्टर के अंतर्गत रखा गया है, उसमें लौह इस्पात उद्योग भी आता है। कोर सेक्टर इंडस्ट्री कहने का अर्थ होता है कि ऐसा उद्योग जो अन्य उद्योगों के विकास के लिए आधार का काम करे, उसके लिए बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर उपलब्ध कराए, उसको कोर सेक्टर इंडस्ट्री के रूप में जाना जाता है। तो इसलिए हम इसे कोर सेक्टर इंडस्ट्री कहते हैं, क्योंकि आपको कोई भी विनिर्माण कार्य करना हो, कंस्ट्रक्शन काम करना हो, किसी भी तरीके का उद्योग लगाना हो, तो उसमें लौह इस्पात की जरूरत होती ही है, ठीक है ना। तो लौह इस्पात उद्योग को एक कोर सेक्टर इंडस्ट्री के रूप में जाना जाता है। न केवल कोर सेक्टर इंडस्ट्री बल्कि लौह इस्पात उद्योग को औद्योगिक सभ्यता का धुरी भी कहते हैं। क्या कहते हैं? औद्योगिक सभ्यता का धुरी कहते हैं, औद्योगिक सभ्यता का धुरी। औद्योगिक सभ्यता के धुरी कहने का अर्थ है कि अन्य उद्योगों का जो विकास हुआ है बेसिकली लौह इस्पात उद्योग पर निर्भर है। जैसे कोई भी आप इंडस्ट्री देख लो, इंडस्ट्री लगाना है तो आपको वहां पर लौह इस्पात के पुल बनाना है तो लौह लौह इस्पात चाहिए, भवन बनाना है लौह इस्पात चाहिए, कहीं फैक्ट्री है, मशीन है, सब में इसका उपयोग होता है। इसलिए हम इसे वर्तमान औद्योगिक सभ्यता की धुरी कहते हैं। अर्थात वर्तमान समय में जो भी औद्योगिक विकास आपको दिखाई देता है वो लौह इस्पात उद्योग उसमें इनपुट है, तभी उसका विकास हुआ है। और लौह इस्पात उद्योग में कच्चा माल क्या सब प्रयोग होता है, आप जानते हैं कि इसमें लौह इस्पात यानी कि लौह अयस्क यूज होता है। लौह अयस्क को प्रगलित करने के लिए, प्रगलन करने के लिए कोयले की ज़रूरत होती है, चूना पत्थर की ज़रूरत होती है। और जब आप इस्पात बनाएंगे लौह अयस्क से तो फिर इसमें क्रोमियम, मैग्नीज, इस तरीके के निकेल और अन्य वस्तुओं को मिलाकर आप मिश्रित उत्पाद तैयार करते हैं। अब जो स्थानीयकरण की प्रवृत्ति है बेसिकली क्या है कि 1800 से पहले ये भारत और विश्व सभी स्तर पर लागू होता है। 1800 से पहले लौह इस्पात उद्योग के स्थानीयकरण की जो प्रवृत्ति थी वो क्या थी, तो ये कच्चे माल के नज़दीक लगाए गए थे। वैसे भी लौह इस्पात उद्योग जो होता है एक अशुद्ध कच्चे माल पर आधारित उद्योग होता है, और पहले ही आपको बताया कि जो अशुद्ध कच्चे माल पर आधारित उद्योग होते हैं वो कच्चे माल के स्रोत क्षेत्र में ही लगाए जाते हैं। दूसरा जो है विद्युत आपूर्ति के क्षेत्र में, यानी कि जहां पर ऊर्जा की आपूर्ति है वहां पर, और तीसरा जहां पर जल की उपलब्धता थी, जल की उपलब्धता और प्रवाहित जल, ऐसे क्षेत्रों में उद्योगों का मुख्य रूप से लोकेशन हुआ। तो 1800 से पहले जो लौह इस्पात उद्योग के लोकेशन की प्रवृत्ति थी, जहां पर कच्चे माल उपलब्ध थे, विद्युत की आपूर्ति थी, जल की उपलब्धता थी, वहां पर ये उद्योग लगाए गए थे।
फिर 1800 से 1950 के बाद जो इस बीच में जो लौह इस्पात उद्योग का लोकेशन हुआ वो मूल रूप से कोयला क्षेत्र के नज़दीक, क्योंकि कोयला जो है ये प्रगलित करने में यूज होता है, तो कोयला क्षेत्र के नज़दीक। और कोयला क्षेत्र के साथ साथ जो रेलवे परिवहन है, क्योंकि परिवहन में होना चाहिए रेलवे परिवहन, नहर परिवहन, जहाँ पर इस तरीके के परिवहन की सुविधाएं उपलब्ध थी वहाँ पर लौह इस्पात उद्योग को लगाया गया। लेकिन 1950 के बाद जो है जो लौह इस्पात उद्योग लगाए गए इन क्षेत्रों में तो पहले भी लगते रहे, आज भी लग रहे हैं, लेकिन 1950 के बाद जो लौह इस्पात उद्योग लगा वो बेसिकली कहाँ पर लिखा, तो तटीय क्षेत्रों में, बंदरगाह के क्षेत्रों में। कहाँ पर? तटीय क्षेत्रों में, बंदरगाह के पास, बंदरगाह के पास, ताकि कच्चे माल का यदि आयात करना हो तो भी बंदरगाह पर आसानी से आ जाएगा और तैयार उत्पाद को बाहर भेजना हो तो भी बंदरगाह से वो आसानी से चला जाएगा। तो बंदरगाह के पास और समतल भूमि जहां पर प्लेन एरिया उपलब्ध है, बड़े तौर पर उद्योग स्थापित किए जा सकते हैं वहां पे। भारत में इसका सबसे बेहतर उदाहरण, बंदरगाह का उदाहरण जो है ये है विशाखापत्तनम लौह इस्पात संयंत्र। जो विशाखापत्तनम लौह इस्पात संयंत्र है इसके नज़दीक में कोई भी कच्चा माल उपलब्ध नहीं है। लौह इस्पात उद्योग के लिए जिन कच्चे माल की जरूरत होती है वो उपलब्ध नहीं है, लेकिन फिर भी यहाँ पर उद्योग है क्योंकि यहाँ से तट से निर्यात किया जाता है लौह इस्पात का। ये है। अब भारत में जो लौह इस्पात उद्योग है और यूएस में जो लौह इस्पात उद्योग है वो आप ध्यान से देखिए। भारत में कई स्थानों पर लौह इस्पात उद्योग है, तो भारत में जो लौह इस्पात उद्योग है वो कहाँ कहाँ पर है आपको ये याद रहना है। एक लौह इस्पात उद्योग हमारे यहाँ पर है छत्तीसगढ़ के भिलाई में, इसको भिलाई लौह इस्पात संयंत्र ही कहते हैं। दूसरा उद्योग है जिसको हम लोग कहते हैं राउरकेला में है, ये उड़ीसा में है, राउरकेला में। प्रेजेंट टाइम की हम बात कर रहे हैं। तीसरा जो लौह इस्पात उद्योग भारत में हो जाएगा वो कहाँ पर हो जाएगा, तो दुर्गापुर, जो पश्चिम बंगाल में है वो हो जाएगा, दुर्गापुर में हो जाएगा। फिर आपको झारखंड में दो जगह मिलेगा, एक है जमशेदपुर में जिसको टिस्को कहते हैं, जमशेदपुर में, और फिर एक इंडस्ट्री झारखंड के बोकारो में, Bokaro iron and steel company है। फिर एक है जो कर्नाटक में भद्रावती है, वहाँ पर है। भद्रावती के बाद जो है विजयनगर एक जगह है कर्नाटक में, वहाँ पर है विजयनगर इस्पात संयंत्र है। ये भारत में लौह इस्पात उद्योग है। इसके अलावा कई सारे और इस्पात उद्योग भारत में लगने भी है। तो भिलाई लौह इस्पात संयंत्र जो है ये कहाँ पर है, छत्तीसगढ़ में अवस्थित है।
जो राउरकेला इस्पात संयंत्र है ये कहाँ पर अवस्थित है? उड़ीसा में अवस्थित है। दुर्गापुर इस्पात संयंत्र कहाँ पर है? पश्चिम बंगाल में है। जमशेदपुर इस्पात संयंत्र जो है वो कहाँ पर है? झारखंड में है। बोकारो कहाँ पर है? झारखंड में है। भद्रावती लौह इस्पात संयंत्र जो है कर्नाटक में है और विजयनगर इस्पात संयंत्र कर्नाटक। और एक आपको एग्जाम्पल के लिए दिया था कि विशाखापत्तनम जो लौह इस्पात संयंत्र है, विशाखापत्तनम, तो विशाखापत्तनम लौह इस्पात संयंत्र जो हो जाएगा ये आंध्र प्रदेश में। इसमें जमशेदपुर को छोड़कर जितने भी ये जो है टाटा के अधीन है, यानी कि ये निजी क्षेत्र का है, निजी क्षेत्र का है। शेष भिलाई हो, राउरकेला हो, दुर्गापुर हो, बोकारो हो, भद्रावती हो, विजयनगर, विशाखापत्तनम, ये सभी सरकारी क्षेत्र के अंतर्गत हैं। और सबकी देखभाल जो करता है ना ये सेल करता है, steel authority of India limited करते हैं, जिसकी स्थापना एक बार आप चेक कर लेना 1974 में हुई है, इसके द्वारा किया जाता है। वैसे भारत में जो लौह इस्पात उद्योग का इतिहास है, भारत में पहला लौह इस्पात उद्योग पश्चिम बंगाल में कुल्टी नामक स्थान पर लगाया गया था और बाद में जो है सो धीरे धीरे कुल्टी, बर्नपुर और हीरापुर उद्योग को मिलाकर इसको बनाया गया, जिसको हम लोग कहते हैं, इसको का अर्थ होता है Indian iron and steel company, जो पश्चिम बंगाल में अवस्थित है। वो तीन संयंत्र को मिलाकर इसको की स्थापना की गई, हीरापुर, कुल्टी और बर्नपुर को मिलाकर इसको बनाया गया। शेष आपके सामने में है। इसमें जो जमशेदपुर स्टील प्लांट है, ये तो आप देखेंगे, इसके बारे में थोड़ा सा आपको डिटेल से पढ़ना है। तो जमशेदपुर स्टील प्लांट जो है लगभग यहाँ पर अवस्थित है, पश्चिम बंगाल झारखंड में अवस्थित है। ये हो जाएगा जमशेदपुर। जमशेदपुर स्टील प्लांट जो है इसके लोकेशन की क्या सुविधाएं हैं ये आपके एग्जाम में आता है। तो ये जो नदी है ना, इसको कहते हैं कि ये स्वर्ण रेखा नदी है, ये स्वर्ण रेखा। और ये जो नदी है ये खरकई नदी है। कौन सी नदी है? खरकई नदी है। तो जो जमशेदपुर स्टील प्लांट है जिसको टिस्को कहते हैं, ये स्थापित कब हुआ था? तो 1907 में स्थापित हुआ। 1909 में यहाँ पर कच्चे लोहे का उत्पादन और 1911 से यहाँ पर इस्पात का उत्पादन होना शुरू हुआ। वर्तमान समय में ये निजी क्षेत्र का सबसे बड़ा लौह इस्पात उद्योग है और इस लौह इस्पात उद्योग के स्थानीयकरण के लिए जो सुविधाएं हैं, क्यों टाटा गए यहाँ पर उद्योग लगाने के लिए, वो आपको ध्यान से समझना है। यूपीएससी के मेंस में यही प्रश्न डायरेक्ट आता है, आपसे पूछा जाएगा कि टिस्को के स्थानीयकरण की क्या सुविधाएं हैं, क्यों वहां पर ये उद्योग लगाया गया। तो टिस्को के लिए क्या क्या सुविधाएं थी? सबसे पहला क्या है टिस्को के पास कि जमशेदपुर जो है स्वर्ण रेखा और खरकई नदी के बीच में अवस्थित है। ये जो मैंने स्पॉट लगाया है ना, ये जमशेदपुर के लोकेशन को दिखाता है। तो जमशेदपुर जो है ये स्वर्ण रेखा और खरकई नदी के बीच में है, जिसके कारण यहाँ पर इस नदी से जल परिवहन की सुविधा, उद्योग के लिए जल और श्रमिकों के लिए और वहाँ पर जो भी कर्मकार हैं सबके लिए जल की सुविधा इन नदियों से उपलब्ध है। दूसरा क्या है कि स्वर्ण रेखा और खरकई नदी के बीच का एक विशाल और समतल मैदानी क्षेत्र यहाँ पर उपलब्ध है। तीसरा इस उद्योग को जो सुविधा उपलब्ध है वो क्या है कि निकट के उड़ीसा और छत्तीसगढ़ से इस जमशेदपुर को जो मैग्नीज चाहिए, जो बॉक्साइट चाहिए कच्चे माल के रूप में, वो यहाँ पर उपलब्ध है। तीसरा, चौथा इस उद्योग के लिए क्या है कि झारखंड में यहाँ पर है गुआ और नोआमुंडी। गुआ और नोआमुंडी से यहाँ पर क्या है, यानी कि गुआ और नोआमुंडी, इससे यहाँ पर लौह अयस्क की प्राप्ति हो जाती है। पांचवा क्या है कि झारखंड में यहाँ पर बीरमित्रपुर है, बीरमित्रपुर से इसको जो है सो एक तरीके से मैग्नीज की प्राप्ति हो जाती है। फिर यहाँ से कोलकाता और नागपुर रेल मार्ग निकला हुआ है, ये जो है कलकत्ता नागपुर या कलकत्ता मुंबई रेल मार्ग आप कह सकते हो। तो इसको कलकत्ता और नागपुर रेल मार्ग की सुविधा उपलब्ध है। जमशेदपुर इसी रेल मार्ग पर आता है, तो रेल परिवहन की सुविधा उपलब्ध है। फिर यहीं पर क्या है, कलकत्ता बंदरगाह अवस्थित है। यहाँ पर कौन सा हो जाएगा, कोलकाता बंदरगाह। तो कोलकाता बंदरगाह से क्या है, इसको बंदरगाह आधारित आयात निर्यात की सुविधा उपलब्ध है। फिर तो पांचवा हो गया रेल मार्ग, छठा हो गया कलकत्ता बंदरगाह की सुविधा, सातवां क्या हो गया कि ये जो क्षेत्र है यहाँ पर स्थानीय तौर पर बिहार के, बंगाल के, झारखंड के, उड़ीसा के सस्ते श्रमिक इस उद्योग को उपलब्ध हैं, ये सुविधा है। तो इन तमाम सुविधा की उपलब्धता के कारण जो है, जो आपको सात आठ पॉइंट हमने बताए हैं, इसके कारण जो है टाटा गए यहाँ पर उद्योग लगाया और आज देश का निजी क्षेत्र का सबसे बड़ा उद्योग ये माना जाता है। तो ये आपको ध्यान में रखना है टिस्को के बारे में। अब है एक टाटा आयरन एंड स्टील कंपनी के बारे में मैंने आपको बता ही दिया। पिट्सबर्ग इस्पात उद्योग, पिट्सबर्ग इस्पात उद्योग जो है ये कहाँ पर अवस्थित है, तो यूएसए में अवस्थित है, यानी कि संयुक्त राज्य अमेरिका में। बीपीएससी में एक बार पीटी में पूछा हुआ है। यदि आप बीपीएससी का एग्जाम देते हैं और बीपीएससी के प्रश्न पत्र को पिछले वर्षों का देखा होगा तो पिट्सबर्ग के बारे में पूछा है कि पिट्सबर्ग किस चीज़ के लिए प्रसिद्ध है, तो ये लौह इस्पात उद्योग के लिए जो है फेमस है, ये आपको ध्यान में रखना है।
तो पिट्सबर्ग जो लौह इस्पात उद्योग है, इसको क्या क्या सुविधाएं, एक तो आपको पता याद रखना है कि पिट्सबर्ग लौह इस्पात उद्योग है और कहाँ पर है ये, तो ये संयुक्त राज्य अमेरिका में उपलब्ध है। इस उद्योग को सुविधाएं क्या क्या उपलब्ध है, तो कोयला, हम आपको लोकेशन भी इसका दिखाएंगे यूएसए के मैप पर। कोयला इसको पिट्सबर्ग से प्राप्त हो जाता है। जो यूएसए में पिट्सबर्ग क्षेत्र है वहां से इसको कोयले की प्राप्ति हो जाती है इस उद्योग को। दूसरा, इस क्षेत्र में ये जो रीजन है ग्रेट लेक्स रीजन है, जिसमें पांच झीलें शामिल है, सुपीरियर, ह्यूरन, ईरी, एंटोरियो और मिशिगन। तो महान झील क्षेत्र से इसको परिवहन की सुविधा उपलब्ध है। परिवहन कहाँ पर है, तो महान झील क्षेत्र, ग्रेट लेक्स रीजन, महान झील क्षेत्र से। और ये जो महान झील क्षेत्र है ना, बेसिकली ये मिसिसिपी मिसौरी नदी के माध्यम से मैक्सिको की खाड़ी से जुड़ जाता है। तो महान झील क्षेत्र से होते हुए मिसिसिपी मिसौरी नदी के द्वारा ये गल्फ ऑफ मैक्सिको से जुड़ जाता है और फिर मैक्सिको अटलांटिक से जुड़कर एक बड़े बाजार इसे उपलब्ध कराता है। तो महान झील क्षेत्र जो पांच झीलों का क्षेत्र है वहां से है। लौह अयस्क की जो प्राप्ति होती है इस उद्योग को कहाँ से होती है, तो लौह अयस्क की प्राप्ति होती है मिनीसोटा, यहाँ पर एक खान है, मिनीसोटा खान से यहाँ पर लौह अयस्क की प्राप्ति होती है। और ये तीन नदियों के बीच का क्षेत्र है, जिसमें एक है अलघेनी नदी है, ओहियो है, और यानी कि अलघेनी, एलघनी, एलघेनी, ओहियो, एलघेनी, ओहियो, और तीसरी जो नदी है जिसे इसकी सुविधा उपलब्ध है उसको हम लोग कहते हैं मोनेगहेला, मोनेग, मोनोग हेला। इन तीन नदियों के मध्य का ये क्षेत्र है, इसलिए यहाँ पर एक विस्तृत समतल मैदानी क्षेत्र भी उपलब्ध है। अब आप देखेंगे ये जो पिट्सबर्ग औद्योगिक उद्योग है ये लगभग यहाँ पर अवस्थित है पिट्सबर्ग। अब ये पिट्सबर्ग जो औद्योगिक उद्योग है ये महान झील क्षेत्र है। इस झील क्षेत्र से इसको अटलांटिक का बंदरगाह सब मिल जाता है और फिर मिसिसिपी मिसौरी नदी से होते हुए मैक्सिको की खाड़ी से ये जुड़ जाता है। और यहीं पर जो है छोटी छोटी नदियां हैं जिसमें एलघेनी है, ओहियो है, मोनेगहेला है, ये है। कई बार ये भी डायरेक्ट एग्जाम में आ जाता है कि अमेरिका जो का जो मिनीसोटा है वो किस खनिज के लिए फेमस है, तो ये लॉ एक्स के लिए ये याद रखेंगे। और यहाँ पर पिट्सबर्ग से कोयले की प्राप्ति हो जाती है। बीपीएससी में ये प्रश्न पूछा हुआ है, पिछले वर्षों के क्वेश्चन में आप देखेंगे कि पिट्सबर्ग जो है वो किस लिए फेमस है, ये आपको ध्यान में रखना है। तो यहाँ तक सभी का क्लियर है, कोई डॉट इसमें?
कुछ पूछना है तो आप पूछ सकते हो। ओके, thank you. तो अब आप चलिए नेक्स्ट उद्योग में, वो है सूती वस्त्र उद्योग। तो सूती वस्त्र उद्योग का एक आप परिचय लीजिए। दूसरा, भारत में सूती वस्त्र उद्योग, भारत में सूती वस्त्र उद्योग, इस पर भी यूपीएससी के मेंस में प्रश्न पूछा हुआ है जिसका आंसर एनसीईआरटी से मिल जाता है। और ओसाका सूती वस्त्र उद्योग, ओसाका भी यूपी यूपी पीसीएस का एग्जाम हुआ है, उसमें पूछा था ओसाका सूती वस्त्र उद्योग, ये यूपी पीसीएस का भी एग्जाम हुआ है, उसमें पूछा है ओसाका सूती वस्त्र उद्योग। ये एनसीईआरटी में जिक्र है जिसके ऊपर हम लोग चर्चा करेंगे। <clears throat> भारत में बहुत सारे लौह इस्पात उद्योग हैं जिसके ऊपर हमने पॉइंट किया है। आ, आप एक जो इसमें Tata iron and steel company के बारे में था वो मैंने आपको बताया है। आइए सूती वस्त्र उद्योग के बारे में हम लोग जानते हैं। <clears throat> तो सूती वस्त्र उद्योग जो है, अब यदि हम इस परिचय को भारत से लिंक कर लें, दोनों पॉइंट को एक तरीके से समझें, तो सूती वस्त्र उद्योग जो है भारत का प्राचीनतम उद्योग है। भारत का क्या है? प्राचीनतम उद्योग है। प्राचीनतम उद्योग क्यों है? क्योंकि आप जब सिंधु सभ्यता को पढ़ते हैं तो उसमें आपको कपास उत्पादन का प्रमाण मिलता है। तो सूती वस्त्र उद्योग जो है वो भारत का क्या है? एक प्राचीनतम उद्योग है, ये आपको ध्यान में रखना है। प्राचीनतम उद्योग के साथ साथ क्या है कि ये एक ऐसा उद्योग है जो कृषि पर आधारित है, कृषि पर आधारित है। इसके लिए कच्चे माल की प्राप्ति कहाँ से होती है? कृषि से होती है। इसका वस्त्र का जो निर्माण होता है वो कपास से होता है, कपास से होता है। और अन्य कच्चे माल में यदि वस्त्र उद्योग की हम लोग बात करते हैं तो रेशम से भी कच्चे माल का उत्पादन होता है, रेशम से भी होगा, जूट इंडस्ट्री इसमें आ जाता है, ऊनी वस्त्र उद्योग आ जाता है। तो ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है ना। तो बड़े तौर पर यदि इसको वस्त्र उद्योग मान लेंगे तो कपास, कपास के साथ साथ रेशम, रेशम के साथ साथ पटसन या जिसको जूट कहते हैं वो, और ऊन, ये सभी जो चार पॉइंट हो गए, कपास, रेशम, पटसम, जूट, ये क्या हो गए? प्रकृति आधारित। कृषि है ना एक तरीके से प्राकृतिक। लेकिन मानव निर्मित जो रेशा होता है वो भी सूती वस्त्र उत्पादन या वस्त्र उत्पादन में प्रयोग किए जाते हैं। तो मानव निर्मित यानी कि ये क्या हो जाएगा? कृत्रिम हो जाएगा। तो मानव निर्मित यानी कृत्रिम जो हो जाएगा इसमें कौन कौन सा आ जाएगा? तो आप जानते ही हैं कि इसमें नायलॉन, पॉलिस्टर।
नायलॉन हो जाएगा, इससे भी बनाया जाता है नायलॉन से। नायलॉन के साथ साथ ये पॉलिस्टर, पॉलिस्टर, फिर पॉलिस्टर के बाद ये बनता है जिसको हम लोग कहते हैं एक्रेलिक और रेयॉन। एक्रेलिक एक प्रकार का रेशा और फिर रेयॉन, ये कृत्रिम तौर पर इनसे हम वस्त्र तैयार करते हैं। तो ये भी आपको याद रखना है कि नायलॉन है, पॉलिस्टर है, एक्रेलिक है, रेयॉन है, जिनसे वस्त्र तैयार होता है। और प्राकृतिक तौर पर कपास, रेशम, पटसन और ऊन से हम वस्त्र उत्पादन करते हैं। भारत में जैसे पहले ही बताया कि सूती वस्त्र का इतिहास बहुत पुराना है, लेकिन आधुनिक तौर पर जाएंगे तो भारत में प्रथम सूती वस्त्र की स्थापना जो है 1818 में पश्चिम बंगाल कलकत्ता में के निकट फोर्ट ग्लोस्टर नामक स्थान पर की गई थी। कहाँ पर की गई थी? Fort Gloster. लेकिन फोर्ट ग्लोस्टर में जो 1818 में उद्योग स्थापित किया गया था ये पूरी तरीके से सफल नहीं हो पाया था, ये असफल रहा था। देश में प्रथम सफल सूती वस्त्र मिल की स्थापना अठारह सौ चौवन में कहाँ पर की गई थी? मुंबई में। और अठारह सौ चौवन में जो प्रथम सफल सूती वस्त्र उद्योग की स्थापना मुंबई में की गई थी किनके द्वारा? तो कावसजी डावरजी, कावसजी डावरजी नाना के द्वारा। इनके द्वारा देश में प्रथम सफल सूती वस्त्र उद्योग की स्थापना की गई थी। इसके बाद क्या है कि देश में बहुत तेजी से सूती वस्त्र उद्योग का विकास हुआ और वर्तमान समय में यदि आज आप भारत में सूती वस्त्र उद्योग को देखेंगे तो ये एक तरीके से विकेंद्रित विकसित है, डिसेंट्रलाइज है, विकेंद्रित है। यही यूपीएससी के मेंस में एक बार प्रश्न आया है कि भारत में सूती वस्त्र उद्योग का विकेंद्रित विकास हुआ है, इसके पीछे कारण क्या है, आप कारण को बताएं। तो विकेंद्रित विकास करने का अर्थ है कि इस उद्योग को आप देखेंगे तो वैसे सर्वाधिक जो सूती वस्त्र मिलें हैं महाराष्ट्र में आपको मिलेगा, गुजरात में इस उद्योग का बड़े पैमाने पर विकास हुआ है, तमिलनाडु में जाएंगे तो तमिलनाडु में इस उद्योग का बड़े पैमाने पर विकास हुआ है, मध्य प्रदेश में है, राजस्थान में इस उद्योग का विकास हुआ है, यूपी में, वेस्ट बंगाल में जाएंगे तो यहाँ पर भी कलकत्ता में मिलेगा, यानी कि एमपी में इस उद्योग का विकास हुआ, यानी कि लगभग देश के कुछ ही राज्य ऐसे होंगे जहां पर सूती वस्त्र उद्योग आपको नहीं मिलेगा। हर एक जगह पर सूती वस्त्र उद्योग का विकास हुआ है, क्योंकि सूती वस्त्र जो है ना एक शुद्ध कच्चे माल पर आधारित उद्योग है। विकेंद्रीकरण क्यों है इस पर हम जा रहे हैं, पॉइंट आप अपना नोट कर लीजिएगा।
क्योंकि सूती वस्त्र जो है यानी कपास जो है एक शुद्ध कच्चा माल है। शुद्ध कच्चे माल पर आधारित जो उद्योग होते हैं वो कहीं भी लगाए जा सकते हैं। यहाँ पर कपास का उत्पादन होता है वहाँ पर भी, और जहाँ पर कपास का उत्पादन नहीं होता है वहाँ पर भी, क्योंकि परिवहन लागत बराबर आएगा। और शुद्ध कच्चा माल क्या होता है अभी आपको हमने बताया है, इसलिए ये इन सभी राज्यों में। दूसरा क्या है कि परिवहन की फैसिलिटी है। तीसरी बड़ी बात क्या है कि भारत की जो जलवायु दशा है वो सूती वस्त्र के उद्योग के विकास का एक बहुत बड़ा कारण है। हमारे यहाँ दक्षिण भारत में सालों भर इस वस्त्र की मांग रहती है क्योंकि वो ट्रॉपिकल कंडीशन में है, और उत्तर भारत में भी अब लगभग दस महीने सूती वस्त्र की मांग होती है। केवल दो ही महीने ऐसे होते हैं शीत के समय जब आप ऊनी वस्त्र की डिमांड करते हैं। तो एक बहुत बड़ी जनसंख्या है सूती वस्त्र उद्योग के विकेंद्रित विकास के लिए ये है। फिर क्या है कि प्रारंभ में सूती वस्त्र उद्योग जो है, जो समुद्र तटीय क्षेत्र था वहां पर अधिक विकसित हुआ, क्योंकि जो समुद्र तटीय आर्द्र जलवायु होती है उसमें सूत के धागे मजबूत बनते हैं, इसलिए प्रारंभ में सूती वस्त्र उद्योग का विकास महाराष्ट्र और गुजरात जैसे राज्यों में ही हुआ था। लेकिन अब जो है कृत्रिम आर्द्रता बनाई जा सकती है, यानी कि आर्द्रता को कृत्रिम तरीके से जनरेट किया जा सकता है, और कृत्रिम आर्द्रता के विकसित हो जाने के कारण सूती वस्त्र उद्योग का विकेंद्रित विकास हुआ है, ये आपको ध्यान में रखना है। तो ये है। लेकिन भारत में सूती वस्त्र उद्योग जो आप देखेंगे बड़े तौर पर, तो जैसे मैंने कहा कि मुंबई है, यहाँ पर सूती वस्त्र उद्योग का एक बहुत बड़ा केंद्र है। मुंबई को भारत में सूती वस्त्र उद्योग की राजधानी कहते हैं। और फिर यहाँ पर जो है अहमदाबाद है, गुजरात में कौन सा हो जाएगा, अहमदाबाद हो जाएगा, बहुत बड़ा सूती वस्त्र उद्योग केंद्र है। और ये क्या हो जाएगा, मुंबई हो जाएगा। मुंबई को अपने यहाँ सूती वस्त्र उद्योग की क्या कहते हैं, कैपिटल कहते हैं, राजधानी कहते हैं। और अहमदाबाद जो है इसको पश्चिम भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है। पश्चिम भारत का क्या कहते हैं, पश्चिम भारत का इसको मैनचेस्टर कहते हैं। और ना केवल पश्चिम भारत का मैनचेस्टर कहते हैं, बल्कि अहमदाबाद को पूर्व का बोस्टन भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है, पूर्व का बोस्टन कहते हैं। कई बार ये प्रश्न डायरेक्ट आ जाता है कि पश्चिम भारत का मैनचेस्टर किसको कहते हैं, पश्चिम भारत का पूर्व का बोस्टन किसको कहते हैं, तो अहमदाबाद को कहते हैं। और कोयम्बटूर जो यहाँ पर है, तमिलनाडु में है, यहाँ पर क्या है, कोयम्बटूर है। ये कौन सा हो जाएगा, कोयम्बटूर है। कोयम्बटूर को दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कहते हैं। ये भी क्या है, एक मैनचेस्टर है सूती वस्त्र के लिए, लेकिन इसको दक्षिण भारत का। और यहाँ पर हो जाएगा कानपुर, कानपुर को उत्तर भारत का मैनचेस्टर कहते हैं, ये ध्यान रखें। अब बात है कि जैसे मैंने पहले कहा कि प्रारंभ में अधिकांश सूती वस्त्र उद्योग जो है ये मुंबई और अहमदाबाद के क्षेत्रों में विकसित हुआ, और आज भी आप देखेंगे तो बड़े तौर पर ये उद्योग इन क्षेत्रों में संकेंद्रित हैं। इसके रीजन क्या हैं? तो महाराष्ट्र और गुजरात में जो अधिकांश सूती वस्त्र उद्योग संकेंद्रित है, इसका सबसे पहला रीजन ये है कि इन उद्योगों को स्थानीय तौर पर कच्चा माल उपलब्ध है। स्थानीय तौर पर क्या है? स्थानीय तौर पर कच्चा माल उपलब्ध है, कच्चा माल। दूसरा क्या है कि इस औद्योगिक क्षेत्र के पृष्ठ प्रदेश में काली मृदा मिलती है। काली मृदा, जैसे आप जानते ही हैं कि गुजरात में ये जो काठियावाड़ पेनिनसुला का क्षेत्र है, यहाँ पर भी काली मृदा है, और महाराष्ट्र पूरी पठार जो है सो काली मृदा। काली मृदा जो है कपास के उत्पादन के लिए सबसे उपयोगी है, इसलिए काली मृदा को हम लोग क्या कहते हैं, कपास उत्पादन करने वाली मृदा के रूप में भी जानते हैं। दूसरा काली मृदा है। तीसरा क्या है कि समुद्र तट के पास होने के कारण जो समुद्र तटीय आर्द्र जलवायु है, इसमें सूत के धागे काफी मजबूत बनते हैं, इसलिए तीसरा। चौथा जो है कि यहाँ पर आप देखेंगे कि मुंबई और यहाँ पर कांडला बंदरगाह है, खासकर जो कांडला बंदरगाह है जिसको अब हम लोग क्या कहते हैं, पंडित दीनदयाल उपाध्याय कहते हैं। तो कांडला बंदरगाह से और मुंबई बंदरगाह से आयात निर्यात की सुविधा है। भारत उच्च कोटि का कपास मिस्र से आयात करता है, तो दोनों बंदरगाह से अरब सागर से कच्चे माल का आयात हो जाता है और तैयार माल को अफ्रीकी और अन्य देशों को निर्यात कर दिया जाता है। तो बंदरगाह की सुविधा है। पांचवा क्या हो जाएगा कि रेल परिवहन की सुविधा है। ये जो है मुंबई अहमदाबाद अब तो बुलेट ट्रेन से भी जोड़ने जा रहा है, तो रेल परिवहन का, रेल परिवहन, सड़क परिवहन और वायु परिवहन सभी की सुविधाएं उपलब्ध है। यानी कि बंदरगाह परिवहन की फैसिलिटी है, रेल परिवहन की सुविधा है, सड़क परिवहन की सुविधा है और एयरपोर्ट परिवहन। मुंबई एक अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा भी है, अहमदाबाद भी हवाई अड्डा है। और फिर ये सड़क में स्वर्णिम चतुर्भुज योजना से जुड़ा हुआ, गोल्डन क्वाड्रिलेटर आप जिसको कहते हैं, उससे जुड़ा हुआ है। इसके कारण छठा क्या है कि इन क्षेत्रों में मांग है, पूरे देश में मांग है। और सातवां क्या है कि इस औद्योगिक केंद्र सब में बिहार के, यूपी के, झारखंड के, पूर्वी उत्तर प्रदेश के सस्ते श्रम उपलब्ध हैं। इसलिए अधिकांश जो उद्योग प्रारंभ में सूती वस्त्र के लगे वो महाराष्ट्र और गुजरात के इन क्षेत्रों में लगे। अहमदाबाद में आज भी औद्योगिक संकेंद्रण मिलता है। इसके अलावा मुंबई को औद्योगिक जड़त्व की प्राप्ति है, मुंबई को औद्योगिक समूहन की प्राप्ति है। ये सारी फैसिलिटी हैं जिसके कारण यहाँ पर इस उद्योग का विकास हुआ है। क्लियर है सभी का इसमें कोई डाउट?
नेक्स्ट हो जाएगा ओसाका। ये जापान द्वीप है ये, और ये जो है ना इसको कहते हैं होक्काइडो द्वीप है, इसको होकाइडो कहते हैं। और ये जो द्वीप है ये होन्शू द्वीप है। इसी होन्शू आइलैंड पर जो है ओसाका है। तो ये जो ओसाका है इसको क्या कहते हैं, जापान का मैनचेस्टर कहा जाता है, जापान का मैनचेस्टर। मैनचेस्टर क्यों कहते हैं? ये मैनचेस्टर शब्द जो है 19वीं शताब्दी में मैनचेस्टर ब्रिटेन का एक शहर जहां पर सूती वस्त्र का बड़े पैमाने पर उत्पादन होता था, वहीं से ये शब्द निकला हुआ है। आज भारत में जिन शहर में बड़े पैमाने पर इस तरीके के सूती वस्त्र मिले हैं, प्रोडक्शन होता है, उसे मैनचेस्टर की संज्ञा दी जाती है। तो ओसाका जो है जापान का मैनचेस्टर है और ये होन्शू द्वीप पर अवस्थित है। ओसाका जो है होन्शू द्वीप पर अवस्थित है, जापान का सबसे बड़ा आइलैंड है ये, यहाँ पर ये अवस्थित है। तो ये जो ओसाका जापान का मैनचेस्टर है, इसको क्या-क्या सुविधाएं प्राप्त है वो आप ध्यान से देखिए। तो इसको जो प्राप्त सुविधाएं, सबसे पहले तो आप ये जानिए कि ये जो जापान का मैनचेस्टर है आयातित कच्चे माल पर विकसित है। आयातित कच्चे माल पर। जापान में भूमि कम उपलब्ध है, कृषि योग्य भूमि, इसलिए कच्चे माल पर जापान जो है उच्च कोटि के कपास का आयात करता है। और उच्च कोटि के कपास का यह आयात कहाँ से करता है? तो ये मिस्र से करता है, मिस्र के साथ साथ भारत से करता है, यूएसए से करता है, चीन जैसे देशों से करता है। तो सबसे पहले तो आपको ये ध्यान में रखना है कि जापान में जो उद्योग विकसित है वो आयातित कच्चे माल पर, कपास के आयात पर विकसित है, ये आपको ध्यान में रखना है। अब क्या है कि चूंकि जापान के जो उत्पाद होते हैं ये उच्च क्वालिटी वाले होते हैं, उच्च क्वालिटी के हैं, उच्च क्वालिटी के, और उच्च क्वालिटी के साथ साथ क्या है, इनके उत्पाद सस्ता भी हैं। तो उच्च क्वालिटी और सस्ते होने के कारण क्या है, विदेशों में मांग अधिक है, विदेशों में क्या है, मांग अधिक है। तो इसलिए इसका अर्थ है कि डिमांड आधारित उद्योग ओसाका में विकसित हुआ है, क्योंकि इनकी क्वालिटी बेहतर है, सस्ता माल तैयार करते हैं, तो विदेशों में ऐसे उत्पाद की मांग अधिक है, इसलिए ये डिमांड आधारित उद्योग विकसित है। तीसरा क्या है कि बिल्कुल ये जो आइलैंड है समुद्र तटीय आर्द्र जलवायु है, तो जापान का जो समुद्र तटीय आर्द्र जलवायु है, और अभी आपको मैंने बताया कि जो आर्द्र जलवायु होती है उसमें सूत के धागे मजबूत बनते हैं कोष्ण जलवायु में, तो यहाँ पर सूत के धागे मजबूत बनते हैं, ये सुविधा यहाँ पर उपलब्ध है।
फिर यहाँ पर क्या है, चौथा कि याडो नदी से जल की सुविधा है, याडो रिवर है यहाँ पर, तो याडो नदी से जो है ना जल परिवहन की सुविधा है और उद्योगों के लिए जो जल की जरूरत होती है वो भी यहाँ पर प्राप्त हो जाता है। फिर पांचवा जो है श्रमिक, श्रम, श्रमिक उपलब्ध है, सस्ते और आसानी से यहाँ पर श्रमिक उपलब्ध है। और छठा क्या है कि बंदरगाह की सुविधा है, बंदरगाह जो तैयार उत्पाद करते हैं बंदरगाह की सुविधा है। तो ये तमाम सुविधाएं उपलब्ध है जिसके कारण जापान का जो ओसाका है बड़े पैमाने पर सूती वस्त्र का उत्पादन करता है और इसलिए ओसाका को जापान का मैनचेस्टर कहा जाता है। प्रश्न ये भी आ जाएगा कभी, चूंकि यूपीएससी के सिलेबस में औद्योगिक स्थानीयकरण शामिल है, तो औद्योगिक स्थानीयकरण के बारे में आप बताइए। तो पूछ सकता है कि जापान के ओसाका में जो सूती वस्त्र उद्योग का संकेंद्रण है इसके पीछे क्या कारण है, क्या सुविधाएं विकसित है, वो आप बताइए। ये छः सात पॉइंट यदि आप अच्छे से लिख देंगे डेढ़ सौ शब्दों में आपका आंसर पूरा हो जाएगा। क्लियर है सभी का? कोई डाउट तो आप पूछ सकते हो। सूचना प्रौद्योगिकी उद्योग पर जाएंगे, यहां तक सभी का क्लियर है? Okay, thank you. सूचना प्रौद्योगिकी उद्योग, तो सूचना प्रौद्योगिकी उद्योग से आशय क्या है? हम लोग किसको इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या इंफॉर्मेशन इंडस्ट्री कहेंगे। और सूचना प्रौद्योगिकी उद्योग का जो नाभि क्षेत्र है, नाभि क्षेत्र, नाभि क्षेत्र कहने का अर्थ है कि कहाँ पर इसका संकेंद्रण है वो। तो विश्व स्तर पर सूचना प्रौद्योगिकी उद्योग का जो नाभि क्षेत्र है, एक है यूएसए में, इसके ऊपर चर्चा करेंगे। एक है यूएसए में, तो यूएसए में कहाँ पर है? यूएसए के कैलिफोर्निया में है, कैलिफोर्निया में है, यूएसए के कैलिफोर्निया में है। और दूसरा कहाँ पर है नाभि क्षेत्र इसका? अपने यहाँ, अपने यहाँ सूचना प्रौद्योगिकी उद्योग का जो नाभि क्षेत्र है वो है बेंगलुरु में है, बेंगलुरु में है। ये दो इंडस्ट्री के ऊपर चर्चा की जाएगी। तो, तो सूरज कुमार जी, उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले जो आयरन इंडस्ट्री है भारत में वो कुल्टी है, हीरापुर है, बर्नपुर है, फिर आप आ जाएंगे तो टिस्को हो जाएगा जो उन्नीस सौ सात में स्थापित हुआ है, फिर Mysore iron and steel company हो जाएगा जो भद्रावती में स्थापित है। ये सारे जो हो जाएंगे आज़ादी से पहले के हो जाए। आज़ादी के बाद में आप जाएंगे, यानी उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद जाएंगे तो दुर्गापुर, भिलाई, राउरकेला, विजयनगर, विशाखापत्तनम और तमिलनाडु का जो सलेम इस्पात संयंत्र है, ये सभी उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद स्थापित हुए हैं। अभी कई सारे प्रपोज्ड हैं, लगने हैं। उड़ीसा के जटाधारी में लग रहा है, जगत सिंहपुर में लग रहा है, कलिंग नगर में लग रहा है, महाराष्ट्र के जो है सो नागपुर के पास एक भंडारा जगह है वहाँ पर लग रहा है, पश्चिम बंगाल के आसनसोल में लग रहा है। ये सभी लौह इस्पात उद्योग स्थापित हो रहे हैं। तीनों मैंने बता दिया कि कौन उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले लगे थे, उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद कौन लगे और अभी कौन स्थापित हो रहे हैं। तो सूचना प्रौद्योगिकी उद्योग का आशय क्या है कि हम किसे सूचना प्रौद्योगिकी उद्योग कहेंगे? तो ऐसा उद्योग जो सूचना का संग्रहण करे, तीन की पॉइंट इसमें याद रखना है, सूचना का संग्रहण करे, सूचना का प्रक्रमण करे और सूचना का वितरण करे, उसको हम लोग क्या कहते हैं? सूचना प्रौद्योगिकी उद्योग करते हैं। तीन विशेषताएं, यानी सूचना का ग्रहण करना, हम जो अभी बोल रहे हैं ये रिसीव किया जा रहा है टेक्नोलॉजी के द्वारा और आप तक पहुंच रही है। तो एक तो हुआ ये टेक्नोलॉजी हमारे आवाज़ को, हमारे राइटिंग को ग्रहण कर रहा है और फिर आप जैसे लोगों तक देश के कोने-कोने में पहुंचा रहा है, ये हो गया वितरण। और प्रक्रमण का अर्थ है कि जो आप बोलते हैं इसकी क्वालिटी सब कुछ को बेहतर करके आप तक पहुंचाया जाता है। तो सूचना प्रौद्योगिकी उद्योग का आशय है कि सूचनाओं का संग्रहण, उसका प्रक्रमण और उसके वितरण को इसमें शामिल किया जाता है। ये जो सूचना प्रौद्योगिकी उद्योग है विश्व में तेजी से विकसित होता हुआ उद्योग है, सबसे तेजी से विकसित और उभरता हुआ उद्योग है। और वर्ल्ड जो अभी एक ग्लोबल विलेज के रूप में कन्वर्ट हुआ है, ग्लोबल विलेज, इसके बारे में पिछले क्लास में भी हमने चर्चा किया है। तो विश्व जो एक ग्लोबल विलेज के रूप में कन्वर्ट हुआ है, वैश्विक गांव के रूप में, या आप जिसको भूमंडलीकरण कहते हैं, तो भूमंडलीकरण की प्रक्रिया में इस सूचना प्रौद्योगिकी उद्योग का बहुत बड़ा योगदान है, क्योंकि इसी उद्योग से के द्वारा हम अमेरिका में बैठे हुए किसी भी चीज़ की जानकारी ले लेते हैं और अमेरिका वासी भारत के, के बारे में जो भी जानकारी चाहे ले लेते हैं। तो बहुत तेजी से विकसित होता हुआ उद्योग है। विश्व को ग्लोबल विलेज के रूप में कन्वर्ट करने में, विश्व को ग्लोबलाइजेशन की ओर ले जाने में इस उद्योग का बहुत बड़ा योगदान है। हालांकि विश्व को ग्लोबल विलेज बनाने में अन्य कारकों का भी योगदान है।
और जो राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक कारण है, यानी कि जो राजनीतिक कारण है, जो आर्थिक कारण है, जो सामाजिक कारण है, ये इस उद्योग का तेजी से बढ़ने का कारण है। क्योंकि आज जो भी आर्थिक गतिविधियां, राजनीतिक, सामाजिक गतिविधियां हो रही है, सब में टेक्नोलॉजी का प्रयोग हो रहा है। तो राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक जो गतिविधियां हैं, ये इस उद्योग के तेजी से विकसित होने का कारण है, ये आपको ध्यान में रखना है। अब विश्व में सूचना प्रौद्योगिकी उद्योग का जो कंसंट्रेशन है एक यूएसए के कैलिफोर्निया में है। तो सबसे पहले हम लोग वहीं पर चलते हैं, क्या है, किस तरीके से वहाँ के उद्योग की विशेषता है। तो इस तरीके से आप एक छोटा सा मैप बना लो ताकि आप बेहतर तरीके से इसको जान पाएँ कि यूएसए में कहाँ पर ये अवस्थित है। यूएसए का ये जो एरिया हो जाएगा ना, ये इसका कैलिफोर्निया प्रांत है यूएसए का। ये कौन सा है, यहाँ पर कैलिफोर्निया है, ये कैलिफोर्निया है। तो कैलिफोर्निया प्रांत है और कैलिफोर्निया प्रांत में एक और एरिया है जिसको हम लोग कहते हैं सांता क्लारा घाटी। ये यूपीपीसीएस में एक बार पूछा हुआ है। तो यूएसए में क्या है कि जो कैलिफोर्निया प्रांत है वहाँ पर एक सांता क्लारा घाटी है और इसी सांता क्लारा घाटी में जो है वो सभी यहाँ पर उद्योग केंद्रित हैं। इस सांता क्लारा घाटी को बेसिकली किस नाम से जाना जाता है? सिलिकॉन वैली के नाम से जाना जाता है, सिलिकॉन वैली के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ पर अमेरिका में ये जो सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री के हैं या इस तरीके के जो भी उद्योग हैं ये आपको मिलते हैं। अब ये जो सांता क्लारा घाटी है यूएसए में, जिसको सिलिकॉन वैली के नाम से भी जाना जाता है, ये कहाँ पर है, किस तरह से इसकी सुविधाएं हैं, ये आपको जानना है। यही मेंस में आएगा कि यूएसए में जो सांता क्लारा घाटी है, जो सिलिकॉन वैली के नाम से जाना जाता है, ये सिलिकॉन वैली भी मेंस में पूछा, पीटी में पूछा हुआ है। यहाँ पर इस तरीके के उद्योग के स्थानीयकरण के लिए क्या सुविधाएं उपलब्ध है, यूएसए के अन्य क्षेत्रों में क्यों नहीं हुआ, ये आपसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर जो सुविधाएं उपलब्ध है यूएसए में इस उद्योग के विकास के लिए, ये आपको जानना है। सुविधाएं क्या-क्या है? तो सबसे पहले यहाँ की जो कैलिफोर्निया की जो जलवायु है, ये भूमध्य सागरीय जलवायु है। तो इस क्षेत्र की जलवायु किस तरीके की है? शीतोष्ण जलवायु है। शीतोष्ण टेम्परेट टाइप ऑफ क्लाइमेट है, शीतोष्ण जलवायु है।
अर्थात जलवायु ऐसी है कि जहां ना तो अधिक गर्मी पड़ती है ना ही अधिक सर्दी पड़ती है, और ऐसे क्षेत्र में श्रम की प्रोडक्टिविटी क्या होती है, बढ़ जाती है। वैसे भी विश्व स्तर मेडिटेरेनियन टाइप ऑफ क्लाइमेट जो होता है ह्यूमन शेल्टर, ह्यूमन निवास के लिए सबसे अधिक माना जाता है, क्योंकि जब आप बहुत ही कोल्ड कंडीशन में चले जाएंगे हाथ पैर काम करना बंद कर देगा, उतनी एक्टिविटी आप नहीं कर सकते। बहुत हॉट ह्यूमिड कंडीशन में रहेंगे तब भी आपकी जो वर्क इफिशियंसी होती है वो कम हो जाती है। बट एक ऐसे क्लाइमेटिकल कंडीशन है जहां पर आपकी वर्क इफिशियंसी को बढ़ा देता है। तो इसकी सबसे पॉजिटिविटी ये है कि ये शीतोष्ण जलवायु के क्षेत्र में है जो वर्क कंडीशन के दृष्टिकोण से सबसे बेस्ट माना जाता है। तो पहला इसके लिए ये है। दूसरा क्या है कि इस क्षेत्र में होने के कारण क्या है कि यहाँ पर अनुकूल तापीय दशा है, अनुकूल तापमान मिलता है, अनुकूल तापीय दशा। शायद ही कभी सांता क्लारा घाटी का टेम्परेचर जो है जीरो डिग्री सेंटीग्रेड के या उसके नीचे जाता है, यानी कि अनुकूल तापीय दशा है, तो एक बेहतर जो है सो सुविधा यहाँ पर उपलब्ध है। फिर यहाँ का पर्यावरण स्वच्छ है, आकर्षक भी है। पर्यावरण कैसा है यहाँ का, आकर्षक भी, यानी कि आकर्षित करने वाला आकर्षक भी है और स्वच्छ है। आजकल स्वच्छ पर्यावरण जो बेसिक जरूरत है, क्योंकि आप लंबे समय तक काम करना चाहते हैं तो आपके लिए इस तरीके की फैसिलिटी होनी चाहिए। फिर ये जो है ना अमेरिका का जो ये कैलिफोर्निया है, ये सड़क परिवहन और वायु परिवहन की सुविधा से जुड़ा हुआ है। सड़क और वायु परिवहन के यहाँ पर विशेष सुविधाएं हैं, सड़क और वायु परिवहन की विशेष सुविधा। फिर यहाँ पर क्या है कि तकनीकी विशेषज्ञों की पेशेवर तकनीकी विशेषज्ञ यहाँ पर मिलते हैं। तकनीकी विशेषज्ञ कहने का अर्थ है कि हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर इंजीनियर, इस तरीके के जो भी लोग होते हैं ये यहाँ पर क्या है, उपलब्ध हैं। फिर यहाँ पर क्या है कि बाजार भी उपलब्ध है। यहाँ पर क्या है, बाजार भी उपलब्ध है। और बाजार के साथ साथ क्या है कि यहाँ पर भविष्य में उद्योग के विस्तार के लिए, भविष्य में उद्योग के विस्तार के लिए जमीन भी उपलब्ध है। इसलिए ये जो कैलिफोर्निया में सिलिकॉन वैली है, जहाँ पर सांता क्लारा घाटी है, जहाँ पर सॉफ्टवेयर इंडस्ट्रीज तरीके का संकेंद्रण है, उसका कारण यही है कि यहाँ पर शीतोष्ण जलवायु है, अनुकूल टेम्परेचर है, आकर्षक पर्यावरण और स्वच्छ है, ये सड़क और वायु परिवहन की सुविधा से जुड़ा हुआ है। तकनीकी विशेषज्ञ, टेक्नीशियन यहाँ पर उपलब्ध हैं। भारत के भी टेक्नीशियन सब यहाँ पर जाते हैं काम करने के लिए और विश्व के विभिन्न भागों से टेक्नीशियन का यहाँ पर संकेंद्रण है। तो हाई ब्रेन पावर यहाँ पर उपलब्ध है, बाजार उपलब्ध है और भविष्य में उद्योगों के विकास के लिए जमीन भी यहाँ पर उपलब्ध है। That's why all the software industries are concentrated in Silicon Valley in California. तो एक ये है, और दूसरा अपने यहाँ पर कहाँ पर है, तो भारत के बेंगलुरु में भी सॉफ्टवेयर या इस तरीके का सूचना प्रौद्योगिकी उद्योग जो है केंद्रित है। तो ये जो एरिया हो जाएगा ना, ये बेसिकली क्या है, कर्नाटक पठार का एरिया हो जाएगा जिस पर बेंगलुरु अवस्थित है। ये कर्नाटक पठार का एरिया हो जाएगा, ठीक है ना। तो कर्नाटक पठार का एरिया है और इसी पठार पर क्या है, बेंगलुरु उपलब्ध है, बेंगलुरु अवस्थित है। तो प्रश्न जिस तरीके से सिलिकॉन वैली के बारे में हो सकता है, ठीक उसी तरीके से इसके बारे में भी हो सकता है कि भारत में सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री या सूचना प्रौद्योगिकी उद्योग का कंसंट्रेशन बेंगलुरु में है, इसका कारण आप बताइए। कुछ कुछ कारण अब आप लोग सोचो तो क्या है, तो कर्नाटक में या बेंगलुरु में जो सिलिकॉन वैली कहा जाता है, यानी कि बेंगलुरु को क्या कहा जाता है, अपने यहाँ का सिलिकॉन वैली कहा जाता है, क्योंकि जिस तरीके से यूएसए के कैलिफोर्निया के सिलिकॉन वैली में ये इंडस्ट्री लोकेट है, ठीक उसी तरीके से अपने यहाँ भी ये इंडस्ट्री लोकेट है। That's why Bengaluru is called Silicon Valley of India. अब है कि इसको क्या सुविधाएं उपलब्ध है, कुछ कुछ कमेंट में आप लोग लिखो क्या क्या सुविधाएं हैं। तो सबसे पहली सुविधाएं हैं कि यहाँ की जो जलवायु है ये वर्ष भर वर्ष भर मृदु जलवायु मिलती है। यहाँ पे मृदु यानी कि सॉफ्ट जलवायु है, क्योंकि कर्नाटक पठार पर है तो लगभग ये पठार जो है 900 से 1200 1500 मीटर की ऊंचाई का क्षेत्र है, तो एल्टीट्यूड होने के कारण यहाँ पर टेम्परेचर कम हो जाता है, वर्ष भर सॉफ्ट मृदु जलवायु मिलती है। जिस तरीके से कैलिफोर्निया में है, हालांकि कैलिफोर्निया का ये अक्षांश नहीं है, लेकिन एल्टीट्यूड होने के कारण यहाँ पर उस तरीके की जलवायु दशाएं बन जाती है। फिर ये फिर यहाँ पर क्या है कि जो यूएसए है, बेंगलुरु है, यहाँ पर सर्वाधिक संख्या में सूचना प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय सब है, शोध संस्था सर्वाधिक संख्या में, सर्वाधिक संख्या में यहाँ पर क्या है कि सूचना प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय सब है। न केवल सूचना प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय बल्कि कई सारे शोध संस्थाएं, राष्ट्रीय स्तर के, अंतर्राष्ट्रीय स्तर के भी शोध संस्थाएं यहाँ पर उपलब्ध हैं। इसलिए फिर क्या है कि पठार पर होने के कारण ये नगर धूल मुक्त है, यानी कि प्रदूषण यहाँ पर अन्य नगरों के तुलना में कम है। पठार पर उपलब्ध होने के कारण क्या है कि जमीन उपलब्ध है, भविष्य में उद्योग के विस्तार के लिए यहाँ पर क्या है, जमीन उपलब्ध है। जिस तरीके से सिलिकॉन वैली कैलिफोर्निया में तकनीकी विशेषज्ञ मिलते हैं, ठीक अपने यहाँ यहाँ पर तकनीकी विशेषज्ञ जो इंजीनियर हैं, सॉफ्टवेयर, हार्डवेयर, इस तरीके के इंजीनियर्स यहाँ पर उपलब्ध हैं। तो ये जो है सो यहाँ का जो किराया है, रहन सहन का खर्च है, वो भी बहुत हाई नहीं है, दिल्ली, मुंबई, कलकत्ता के तुलना में बहुत हाई नहीं है। तो जो किराया है, किराया हो गया, फिर जो रहन सहन का खर्च है ये बहुत हाई नहीं है। बाजार उपलब्ध है, यहाँ पे बाजार उपलब्ध है। फिर परिवहन के साधनों से ये जुड़ा हुआ, बेंगलुरु जो है रेल परिवहन से, वायु परिवहन से, सड़क परिवहन से देश के शेष भाग से जुड़ा हुआ है। तो परिवहन की तमाम सुविधा है। तीनों जो ग्रेट परिवहन होते हैं वो तीनों परिवहन से बेंगलुरु कनेक्टेड है। इसलिए यहाँ पर क्या है कि इस तरीके के उद्योग का अधिक कंसंट्रेशन हुआ है। क्लियर है सभी का? कोई डॉट क्लियर है? तो आज क्लास यहीं एंड करूंगा। कल के क्लास में, कल का जो क्लास होगा इसमें उद्योग का बचा हुआ जो पार्ट है वो उद्योग और मानव संसाधन पर क्लास होगा। कल आठवां एनसीईआरटी का लास्ट क्लास होगा। उद्योग में दो सेक्शन बचा हुआ है, एक औद्योगिक क्षेत्र, एक औद्योगिक क्षेत्र बचा हुआ है और दूसरा औद्योगिक आपदा बचा हुआ है। औद्योगिक आपदा ये कल 10-15 मिनट में कवर कर लेंगे। इस दोनों एरिया को कवर करने के बाद कल हम लोग मानव संसाधन पर करेंगे। तो कल लास्ट क्लास होगा आठवें के एनसीईआरटी का। धन्यवाद सभी को, सभी को थैंक यू है, धन्यवाद है और गुड नाइट है।